इस वीडियो लेक्चर में बात करने वाले हैं AIIMS Pharmacist Vacancy, जी हाँ, कॉमन रिक्वायरमेंट एग्जामिनेशन 2023 के बारे में। Hello everyone, welcome to my channel Amar Sayar Academy. This is Himanshu. आप उस चैनल पे हैं जहां आपको pharma regarding news update, vacancy update, video lectures, study regarding video सब कुछ मिलता है। और अब से आप हमारे mobile application Google Play Store से डाउनलोड कर सकते हैं, जहां फार्मा रिगार्डिंग आप प्रिपरेशन कर सकते हैं। जी हां, बात करेंगे sir common requirement examination 2023, important notification है, ध्यान से सुन लेना भैया कंप्लीट वीडियो को, क्योंकि अब तक पहली बार ऐसा कुछ नोटिफिकेशन देखने को मिला है जिसमें अलग-अलग एम्स का एक ही एग्जामिनेशन रहने वाला है। कंप्लीटली बारीकी से इस नोटिफिकेशन को समझने की कोशिश करेंगे। इस हिसाब से समझेंगे। देखिए, सबसे पहला पॉइंट हमारा फोकस क्या रहेगा कि सर ये जो कॉमन रिक्वायरमेंट एग्जामिनेशन है इसमें कौन-कौन से एम्स जो है वो पार्टिसिपेट कर रहे हैं, पहली बात। दूसरा सर यहाँ पे एसेंशियल क्वालिफिकेशन क्या है, हमारा फोकस रहेगा फार्मासिस्ट को लेकर। Next sir list of post, post wise list कितनी है इसके बारे में बात करेंगे, और लास्ट में एप्लीकेशन फीस। ठीक है, इस हिसाब से पॉइंट वाइज हम इस पूरे नोटिफिकेशन को समझेंगे। जैसे ही हम नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे सबसे पहले मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज आ गई। देखिए एक चीज का ध्यान रखिएगा, यहाँ पे ओनली फॉर फार्मासिस्ट का एग्जाम नहीं है, ये एग्जाम ओवरऑल जितने भी ग्रुप बी और सी में वैकेंसी आती है उन सभी के लिए है, इसलिए इसका एग्जामिनेशन पैटर्न जो है वो भी थोड़ा सा अलग है। कैसे है कि सर यहाँ पे आप देख पा रहे हैं जनरली जो है एम्स का पैटर्न पहले अलग हुआ करता था, जबकि एम्स पटना में अभी एग्जाम हुआ वहां पे भी अलग था, बट ये पैटर्न टोटली चेंज है क्योंकि ये ओवरऑल ग्रुप बी और सी वैकेंसी के लिए है। सर क्या पैटर्न है, तो जनरल, जनरल क्वेश्चन आपके जो है वो कितने आने हैं सर, 40 एमसीक्यू आने हैं, 45 मिनट आपको मिलेगा, जिसमें कि 10 नंबर आपके जनरल इंटेलिजेंस के, 10 नंबर जनरल अवेयरनेस के, क्वालिटी एप्टीट्यूड के 10 नंबर और इंग्लिश हिंदी लैंग्वेज के आपके 10 नंबर रहने वाले। कितने हो गए भैया, 40 नंबर हो गए। Next to next sir pharma regarding कितने आएंगे, तो वही डोमेन स्पेसिफिक में आपके वही 40 नंबर आएंगे और 45 मिनट आपको मिलेगा। ठीक है, तो ध्यान रखना भैया एम्स का सिलेबस जो है वो अलग इस हिसाब से आने वाला है। जैसा कि आप सभी जानते हैं रिसेंटली काफी सारे फार्मासिस्ट के एग्जामिनेशन को देखते हुए हमने हमारी मोबाइल एप्लीकेशन पे एक टेस्ट सीरीज चला के रखी है। जो भी इंटरेस्टेड स्टूडेंट है, सीरियस स्टूडेंट है, पढ़ाई करते हैं, उन सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल है, क्योंकि वहां पे अगर आप देखेंगे, देखिए वो जो टेस्ट सीरीज मैंने चलाई है पूरा फोकस उस पर लगाया है। वो जो टेस्ट सीरीज स्पेशली आप देखेंगे तो एम्स, ईएसआई और जितने भी फार्मासिस्ट एग्जाम हैं उन सभी के लिए है। अब बात आती है सर उन सभी के लिए है, तो जो भी इंटरेस्टेड स्टूडेंट ज्वाइन कर सकता है, लिंक डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में है। सर बट इसका पैटर्न तो अलग है क्योंकि यहाँ पे नॉन फार्मा है, तो जैसा कि मैंने आपको बताया था अपकमिंग में हमारे एप्लीकेशन पे आपको ईएसआईसी से रिगार्डिंग और ये जो पैटर्न है, ये पैटर्न है सेम इसी पैटर्न के रिगार्डिंग आपको set to set test paper मिल जाएंगे, वो भी आप चेक कर सकते हैं। अपकमिंग डेज में आपको इसका नोटिफिकेशन मिल जाएगा आफ्टर 2 टू 3 डेज। ठीक है जी, तो जो भी इंटरेस्टेड है जरूर चेक करना, बहुत ही ज्यादा हेल्पफुल आपके लिए रहने वाला है। और भी काफ़ी सारे देखिए जो फ्री कंटेंट रहता है स्टडी रिगार्डिंग वो भी आपको अवेलेबल है। पुराने जितने भी एम्स के पेपर हैं वो भी आपको हमारी एप्लीकेशन पे मिल जाएंगे। यहां तक समझ लिया हमने सर इसका एग्जामिनेशन पैटर्न। अब बात आती है सर मोस्ट इंपॉर्टेंट कि यहां पे नो नेगेटिव मार्किंग है, ये ध्यान रखना। क्या लिखा हुआ है, सही सुना है, there will be a no negative marking. बहुत ही बड़ी बात है क्योंकि यूजुअली नेगेटिव मार्किंग होती है। सही सवाल का एक नंबर मिलेगा, क्वालिफिकेशन मार्क 40, 35 और 30 रहेंगे, ये सब कुछ यहाँ पे मेंशन है। यहाँ तक चीजें समझ में आ गई। अब जनरल कंडीशन में कुछ नहीं, बस ये एप्लीकेशन फॉर्म 17/11 से शुरू हो चुका है, 1/12 इसकी लास्ट डेट रहने वाली है, ठीक है, यही लिखा हुआ है। बाकी एग्जामिनेशन कैसे रहेगा, कैसे एडमिट कार्ड आएगा, आपका जो है एप्लीकेशन फॉर्म भरते समय आपको फोटो वगैरह आइडेंटिटी सब कुछ लेके बैठना है। यूजुअली जो हम ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म भरते हैं उसके हिसाब से सारी चीजें जो लिखी हुई है, प्रॉपर वे में आपको ये इंस्ट्रक्शन पढ़ना है, उसके बाद ही आपको एप्लीकेशन फॉर्म भरना है, ध्यान रखना इस चीज। सर कौन कौन से एम्स यहाँ पे पार्टिसिपेट कर रहे हैं और ये इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना, क्योंकि रिसेंटली आपने देखा एम्स भोपाल का जो वैकेंसी नोटिफिकेशन कैंसिल हुआ वो यहाँ पे नजर आ रहा है, मतलब वो भी आपको यहाँ पे इंक्लूड हो गई है। तो AIIMS Bathinda, AIIMS Bhopal, AIIMS Bibinagar, AIIMS Bilaspur, Deoghar, Guwahati, AIIMS Kalyani, AIIMS Andhra Pradesh, AIIMS Nagpur, AIIMS Patna, AIIMS Raebareli, Rishikesh और बीजापुर, ये सारे जो एम्स है यहाँ पे इसके साथ पार्टिसिपेट कर रहे हैं। देखिए काफी सारे सवाल भी आ रहे होंगे कि सर जिसने एप्लीकेशन फॉर्म भर दिया उस फी क्या होगा, किस हिसाब से, क्योंकि रायबरेली भो-, भोपाल में तो देखिए फीस ऑटोमेटिकली जो है आपका रिफंड होगा क्योंकि वहां पे लिखा हुआ है और बिल्कुल प्रॉपर वे में है, कोई भी आपकी फीस जो है लेके नहीं बैठेगा। जिसने फॉर्म भरा था भोपाल का, डेफिनेटली आप लोगों की फीस जो है रिफंड हो जाएगी। हो सकता है कुछ बिजनेस डे में प्रोसेस में समय लगे, बट हो जाएगी डेफिनेटली, इसकी चिंता आप लोग नहीं। अब चलते हैं फार्मासिस्ट की एलिजिबिलिटी के बारे में। तो जैसा कि आप सभी जानते हैं कोई भी एम्स है जहां पे मोटे तौर पे फार्मासिस्ट की 3 वैकेंसियां रहती है, मतलब फार्मा रिगार्डिंग। पहली है आपकी डिस्पेंसिंग अटेंडेंट, फार्मा केमिस्ट और फार्मासिस्ट की, है ना। तो किस हिसाब से यहाँ पे वैकेंसी आ रखी है, देखिए pharmacist, pharmacist grade second, pharma chemist, chemist, chemical examination एक ही बात है, डिस्पेंसिंग अटेंडेंट की यहाँ पे वैकेंसी है। सर कहाँ कहाँ कितनी पोस्ट है किस हिसाब से, तो देखिए डिस्पेंसिंग अटेंडेंट की AIIMS Jodhpur, AIIMS Bhopal, pharma chemist की एम्स भोपाल, फार्मा केमिस्ट की एम्स जोधपुर, फार्मासिस्ट की एम्स भटिंडा, फार्मासिस्ट की एम्स, है ना। तो इस हिसाब से यहाँ पे कैटेगरी कर रखी है। बट यहाँ पे सबसे जो शॉकिंग न्यूज है वो ये है कि सर यहाँ पे जो फार्मासिस्ट की वैकेंसी है ना, चाहे वो ग्रेड सेकंड हो या फिर फार्मासिस्ट की वैकेंसी हो, यहाँ पे जो एलिजिबिलिटी है वो only for D pharma, diploma in pharmacy बता रहा है। Should be registered, आप एक रजिस्टर्ड फार्मासिस्ट होने चाहिए, आपको एक्सपीरियंस है तो वो डिजायरेबल में रखा गया है। यहाँ पे भी सेम एसेंशियल क्वालिफिकेशन है। और मोस्टली आप अगर देखेंगे डिस्पेंसिंग अटेंडेंट की वैकेंसी यहाँ पे ओनली फॉर डिप्लोमा के लिए ही है, बाकी फार्मा केमिस्ट और आपका फार्मासिस्ट का लेवल 5 का वैकेंसी रहने वाला है। एज लिमिट की मैं बात करूं तो 21 से लेकर 27 साल। और अब जाके काफी सारे स्टूडेंट सोच रहे होंगे सर बी फार्म का क्या, वहां पे नोटिफिकेशन नहीं है। तो देखिए चिंता का विषय नहीं है, क्योंकि हम सभी जानते हैं पहले भी एम्स पटना में, रायपुर में भी ऐसी प्रॉब्लम आई थी।
Still AIIMS Bhopal में भी ऐसी प्रॉब्लम थी, बट रिवर्ट बैक की क्यों नहीं आया, क्योंकि अल्टीमेटली वैकेंसी कैंसिल होने वाली थी, इसलिए शायद इसका प्रॉपर सॉल्यूशन नहीं मिला। बट जब भी इसके एप्लीकेशन फॉर्म अब स्टार्ट एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट हो चुके हैं, आप लोगों की ड्यूटी है एप्लीकेशन फॉर्म भरिए, प्रॉपर बताइए, नहीं आ रहा है एप्लीकेशन में तो इसके लिए हम सॉल्यूशन ढूंढेंगे, बिल्कुल सॉल्यूशन ढूंढेंगे। और देखिए कल तो मैच है और परसों के दिन में जो है इस नोटिफिकेशन के रिगार्डिंग एक लाइव सेशन हम रख लेंगे, सारे आपके डाउट मेरे जवाब सब कुछ कंप्लीट क्लियर कर लेंगे। जो भी डाउट है, क्या कुछ आ रहा है, जब तक आप एक बार एप्लीकेशन फॉर्म भर के देख लेना कि क्या नोटिफिकेशन आ रहा है। ठीक है जी, ये आपकी ड्यूटी बनती है। नोटिफिकेशन है, क्लियर कट एलिजिबिलिटी है, हम सभी इसके बारे में जानते हैं, क्योंकि अब तक जितने भी एप्लीकेशन फॉर्म के बारे में हमने बात की तो कुछ यही क्राइटेरिया रहने वाला था। सर एज रिलैक्सेशन बहुत कम है, 21 से 27, तो जी हाँ, जो भी कैंडिडेट एज रिलैक्सेशन सेक्शन में आते हैं उनके लिए यहाँ पे नोटिफिकेशन दे रखा है, आप लोग चेक कर सकते हैं किस कैटेगरी वाइज यहाँ पे एज रिलैक्सेशन भी दे रखा है। अब सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट कि सर कहाँ कितनी वैकेंसी है ये पता लगा सकते हैं क्या, तो जी हाँ, यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि फार्मासिस्ट, फार्मासिस्ट ग्रेड सेकंड की यहाँ पे आप देख पा रहे हैं, जैसा कि हम सभी जानते हैं रिमेनिंग दो बड़े फॉर्म थे, जो कि था आपका AIIMS jodhpur का और एम्स भोपाल का, जहां पे 27 27 नोटिफिकेशन आने वाले थे, वेट कर रहे थे हम लोग, तो यहां पे वो नोटिफिकेशन आपको दिख रहा है। 9 नंबर पे फार्मासिस्ट ग्रेड सेकंड का 27 और फार्मासिस्ट ग्रेड सेकंड का जोधपुर में 27 जो वैकेंसी टोटल रहने वाली है। बाकी देखिए dispensing attendant, dispensing attendant, pharma chemist और फार्मासिस्ट का ये नोटिफिकेशन आप देख पा रहे हैं। बठिंडा, नागपुर, रायबरेली, जैसा कि हमने अभी बात की रायबरेली बारे में 7 वैकेंसी थी, कहीं 5 थी, कहीं 4 थी, कहीं 1 वैकेंसी है। इस हिसाब से अगर आप इसका टोटल लगाएंगे तो 100 प्लस वैकेंसी जो है वो आपको देखने को मिल जाएगी। कितनी? 100 प्लस वैकेंसी जो है वो आपको टोटल देखने को मिल सकती है। हो सकता है एक दो कैलकुलेशन इधर है, बट मोटे तौर पे आप देखेंगे तो 100 प्लस वैकेंसी है यहाँ पे, और अप्रॉक्स 58 समथिंग वैकेंसी जो है आपकी यूआर की रहने वाली है। ठीक है, तो इस हिसाब से ये नोटिफिकेशन है, कहां से कितनी वैकेंसी है ये भी पता चल गया। और अब देखिए एक अच्छी बात भी है, क्योंकि अब आने वाले समय में जब भी वैकेंसी आती है तो टोटल एक एग्जामिनेशन होगा, स्टूडेंट के लिए बहुत अच्छा है, प्रिपरेशन के लिए बहुत अच्छा है और बहुत ही सिस्टमेटिक वे से, क्योंकि हर एग्जामिनेशन दो, हर नोटिफिकेशन को ट्रेस करो, इसके अच्छा एक ही एग्जाम डेडिकेशन से तैयारी और तैयारी जीत वाली। जी हाँ, में बात करते हैं एप्लीकेशन फॉर्म के बारे में, तो 3000 जनरल के लिए है और बाकी कैंडिडेट के लिए 24 यानी कि चौबीस सौ रुपये समथिंग जो रहने वाली है। एप्लीकेशन हमने सॉल्व कर दिया है। अब काफ़ी सारे सवाल जो है वो आपके बवंडर के बवंडर बने हुए हैं, क्योंकि नोटिफिकेशन नया है, सब कुछ चीज़ें नई हैं, तो धीरे धीरे जैसे जैसे 2-3 दिन निकलेंगे सारी चीज़ें हमें समझ में आ जाएगी। जब तक आप एप्लीकेशन फॉर्म जो भी इंटरेस्टेड है भरें और तुरंत ही कमेंट करके बताएं क्या कुछ एलिजिबिलिटी वाला क्राइटेरिया आ रहा है। पहला तो ये सॉल्यूशन करना है। नेक्स्ट देखिए एम्स ऋषिकेश का क्या कुछ होगा, ये सारे काफ़ी सारे सवाल जो है इसके भी जवाब जो है हम डिस्कस करेंगे परसों जब हम लाइव मिल जाएंगे। सारे आप सवाल जो है कलेक्ट करके रखना और इसके रिगार्डिंग कोई भी कंफ्यूजन है कमेंट। जाते जाते मित्रों जो भी इंटरेस्टेड स्टूडेंट है, स्पेशली जो टेस्ट सीरीज है फार्मासिस्ट एग्जामिनेशन, ईएसआई एग्जाम, सारे फार्मासिस्ट एग्जामिनेशन के लिए है, तो जो भी इंटरेस्टेड स्टूडेंट है एक बार ज़रूर सॉल्व करें, क्योंकि बहुत ही चुनिंदा क्वेश्चन को वहाँ पे कलेक्ट किया गया है। कैसा लगा इन्फॉर्मेशन जरूर बताएं कमेंट सेक्शन में। लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Keep watching, stay tuned.